हेलो दोस्तों, welcome to PW OnlyIAS। Date है आज की 10 July 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के Prelim Booster News Discussion के अंदर। दोस्तों डिस्कशन आज की स्टार्ट करेंगे, बट हमारी टीम की तरफ से एक छोटी सी आप सभी के लिए रिक्वेस्ट थी। देखो, हमारी जो पूरी Prelim Booster News Discussion की जो टीम है वो काफ़ी एफर्ट डालती है ताकि जो मोस्ट रेलेवेंट न्यूज़ हो वो आप तक पहुंच पाए और इस तरह से पहुंच पाए कि पूरा एग्जाम स्पेसिफिक कंटेंट आपका कवर हो जाए, राइट। और हमारी पूरी टीम के लिए मोटिवेशन कहीं ना कहीं आप सब ही हो, राइट। बट टीम ने मुझे ऐसा इन्फॉर्म किया कि सर लोग आपकी वीडियो को काफ़ी पसंद तो करते हैं बट एंगेजमेंट स्टूडेंट्स की काफ़ी कम है। देखो, एंगेजमेंट इन द सेंस कैसे, जैसे इन द फॉर्म ऑफ आप कह लो कि लाइक्स हो गया, कमेंट्स हो गया, तो ये चीज़ें थोड़ी मिसिंग है। देखो, जो पूरी टीम इतना हार्डवर्क डाल रही है, इतना अच्छा कंटेंट प्रिपेयर कर रही है, कहीं ना कहीं उनको आगे बढ़ने के लिए, उनको मोटिवेट करने के लिए ये सारी चीज़ें डेफिनेटली उनको बहुत हेल्प करती हैं। तो एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट आपसे यही है कि डेफिनेटली आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को कमेंट कीजिए, ताकि ना ये स्टूडेंट्स तक और भी पहुंच पाए, ठीक है ना। जो हमारी टीम है उसके लिए मोटिवेशन आप सभी के लाइक्स और आप सभी के ऐसे कमेंट्स करते हो, वही आपकी टीम को कहीं ना कहीं आगे लेके जाने में हेल्प करती है। बाकी आप नोटिस कीजिए, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, कल ना आरबीआई का ग्रेड बी का एग्जाम था। शायद आप में से कुछ लोगों को इस एग्जाम का पता होगा, कुछ लोगों को शायद इसका नहीं पता होगा। मैं थोड़ा सा अगर बता दूं तो आप नोटिस करोगे काफ़ी एक प्रेस्टीजियस एग्जाम है जहां पर आपको एक बहुत अच्छी पोजीशन और साथ साथ बहुत इंपॉर्टेंट अच्छे पर्क्स और अच्छी कॉम्पनसेशन दी जाती है। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स का कल मैसेज आया कि सर जो मार्केट में लोग बोल रहे हैं कि काफ़ी ना इसका जो जनरल अवेयरनेस वाला सेक्शन था काफ़ी टफ आया, पर जो स्टूडेंट्स ने Prelim बूस्टर फॉलो कर रहे थे ना, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मुझे मैसेज किया कि सर 20 से भी ज़्यादा क्वेश्चन ना हमारे यहाँ पे Prelim बूस्टर से डायरेक्टली आए। आप जानते हो अभी थोड़े दिन पहले हमने डार्क पैटर्न्स पढ़ा, तो उसके जस्ट दो दिन पहले हमने गवर्नर के बारे में डिस्कशन किया था तो उसका आर्टिकल हो गया, और मेटा हो गया, फेसबुक हो गया, इनके रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चंस आए। तो ये सारे के सारे इस तरह से 20 से भी ज़्यादा क्वेश्चन हमारी टीम ने कवर किए थे। तो उन्होंने बोला कि सर हमें तो पेपर बड़ा आसान लगा। तो देखो, ये ना हमारी पूरी टीम का ही हार्डवर्क है कि इतना अच्छा कंटेंट, एग्जाम रेलेवेंट कंटेंट आप सभी तक पहुंचाया जाता है। तो उनके लिए मोटिवेशन यही है जब अच्छा काम करना है कि थोड़ा सा ना आप भी इस वीडियो के साथ एंगेज कीजिए, आप अपने लाइक्स और कमेंट्स की फॉर्म में ये चीज़ कर सकते हो। और ऐसा मत करना कि आज आपने सिर्फ लाइक कर दिया, अब डेफिनेटली आगे भी इसको जारी रखिएगा ताकि जो टीम का मोराल है वो आगे और भी बूस्ट होता रहे। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट थी पूरी टीम से, आई होप आप इसको कंसिडर डेफिनेटली करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की डिस्कशन। ये देख सकते हैं आप Indian Express की न्यूज़पेपर को, और आप जानते ही होंगे पूरे नॉर्थ इंडिया में ही हमें काफ़ी ज़्यादा बारिश यहाँ पे देखने को मिलती है। इनफैक्ट मैं कल दिल्ली में भी था और गुड़गांव में भी था थोड़ा टाइम, तो पूरा दिन ही मैंने नोटिस किया कि काफ़ी बारिश होती रही। बाकी इनफैक्ट मेरे कुछ फ्रेंड्स थे, ठीक है, वो उन्होंने मुझे मनाली की भी फोटोज़ भेजी, तो वहाँ पर भी बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ चल रही है। तो पूरे नॉर्थ इंडिया में ही हमें एक काफ़ी मेजर सिचुएशन यहाँ पे देखने को मिल रही है, काफ़ी लोगों की यहाँ पे डेथ भी देखने को मिली है।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला टॉपिक होगा with regards to global peace index. तो सबसे पहली बात तो ये कि आखिर इसको रिलीज़ कौन करता है। देखो, इसको रिलीज़ किया जाता है आईईपी के द्वारा, यानी कि institute for economics and peace के द्वारा। अब नाम से ही क्लियर होना चाहिए, ग्लोबल पीस इंडेक्स क्या मीनिंग हो सकता है। देखो, इसका मीनिंग यही है, कहीं ना कहीं अलग-अलग कंट्रीज़ के अंदर वहाँ पर कितनी शांति है, कि ऐसा तो नहीं वहाँ पर कुछ ना कुछ चले जा रहा है, कुछ गृह युद्ध चल रहा है, कुछ सिविल वॉर, कुछ टेररिज्म हो गया, इस तरह के एक्ट चले जा रहे हैं, तो डेफिनेटली वहाँ पर तो सर शांति हो ही नहीं सकती। तो यही सारी चीज़ें यहाँ पे देखी जाती है कि सोसाइटी कितनी सेफ्टी है, कितनी सिक्योरिटी है वहाँ पे, ठीक है ना, कोई डोमेस्टिक और इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट तो नहीं है, कितना मिलिटराइजेशन है, ये सारे अलग-अलग यहाँ पर पैरामीटर्स या डोमेन्स देखे जाते हैं। फिर उस हिसाब से आईईपी जो है ना वो बताता है कि कौन सी कंट्री यहाँ पर कितनी पीसफुल है। अब आप एक बार खुद इमेजिन करो, क्या लगता है सर दुनिया में सबसे लेस पीसफुल कंट्री कौन सी होगी? देखो, आंसर गेस करना मुश्किल नहीं है, आप लोग अफगानिस्तान के बारे में जानते ही होंगे। देखो, अफगानिस्तान इतने सालों से कभी भी ना, चाहे कोई भी वहाँ पे रूल किया हो, वहाँ पर इश्यूज रहे ही रहे हैं, ठीक है ना। तो दुनिया में आठ लगातार आठ साल हो गए हैं कि अफगानिस्तान दुनिया की सबसे पीसफुल, सबसे लेस पीसफुल कंट्री है। उसके अलावा आप जानते हो, ठीक है, कुछ कंट्रीज यमन हो गया, सीरिया, साउथ सूडान, ठीक है ना, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो। अब यहाँ पर मतलब इकोनॉमी भी काफ़ी ख़राब है, कहीं ना कहीं बाकी चीज़ें को भी इश्यूज है, कभी सिविल वॉर है किसी जगह पे, किसी जगह कुछ और इश्यूज हैं। तो ये सारे दुनिया में लीस्ट पीसफुल कंट्री है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर इंडिया कहाँ पे आता है। देखो, इंडिया आता है 126 स्पॉट के ऊपर, ठीक है, आउट ऑफ कितने, out of a total of 163 countries. देखो, थोड़ा रैंक खराब है हमारा, बट कहीं ना कहीं हमने इंप्रूवमेंट शो करी है, साढ़े तीन परसेंट के पिछले साल से इंप्रूवमेंट है। सर इंप्रूवमेंट किन कारणों की वजह से है? क्योंकि आप नोटिस करो ना, हमारा एक तो देखो पहले चाइना के साथ ना कॉन्फ्लिक्ट था, अभी भी है, मैं मना नहीं कर रहा, पर सिचुएशन थोड़ी कमी आई है। आप नोटिस करो ना, जैसे 2020 में हमारे जो लगभग 20 के करीब जो जवान थे वो शहीद हो गए थे, तो कहीं ना कहीं उस टाइम पे साथ चाइना के साथ काफ़ी मेजर कॉन्फ्लिक्ट चल रहे थे। अब थोड़ी सी टेंशन में कमी आई है, ठीक है ना, बॉर्डर इंसिडेंट्स में थोड़ी सी कमी हमें देखने को मिली है। प्लस साथ में आप नोटिस करो इंडिया में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी नहीं है, हमारी सरकार काफ़ी स्टेबल है, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट की स्पेशली अगर बात करूँ, कहीं ना कहीं होता है ना कि कभी मान लो रजीम चेंज हो जाए अचानक से, आज एक प्राइम मिनिस्टर है, कल को दूसरा हो जाए, फिर तीसरा हो जाए, ऐसे बड़ी तेजी से होता रहे, या फिर कहीं मान लो किसी जगह पे मिलिट्री रूल आ जाए, तो वो सारी चीज़ें इंडिया में तो नहीं है, तो इस वजह से वो भी इंडिया को हेल्प किया है। बाकी थोड़ा सोशल अनरेस्ट भी थोड़ा कमी आई है, तो ये कारणों की वजह से इंडिया का इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। और अगर हम बात करें दुनिया भर की, तो आइसलैंड दुनिया की सबसे पीसफुल कंट्री है और 2008 से इन्होंने ये चीज़ कंटिन्यूसली ये चीज़ कंटिन्यू करी है। उसके अलावा डेनमार्क हो गया आपका, आयरलैंड, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रिया, ये भी दुनिया की पीसफुल कंट्रीज में हमें देखने को मिल जाते हैं। ओवरऑल अगर आप वर्ल्ड की बात करोगे ना, तो हमें देखने को मिलेगा कि दुनिया कम पीसफुल हुई है। मतलब लगभग अगर, अगर आप नोटिस करोगे तो एवरेज पाँच परसेंट का हमें जो स्कोर है पिछले पंद्रह साल के अंदर वो नीचे आता हुआ देखने को मिला है। तो दुनिया में शांति बढ़ नहीं रही, शांति कम हो रही है। ये बातें आपको कुछ यहाँ पे पता होनी चाहिए थी। अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं, दैट इज क्लस्टर म्यूनिशन। इसको समझते हैं। देखो दरअसल में ना मैं समझाता हूँ, ये जैसे आप एक ना बॉम्ब की तरह समझो, ठीक है ना, ये एक मान लो एक बॉम्ब है और इसके अंदर बहुत सारे और छोटे छोटे बॉम्ब्स हैं। तो होता पता क्या है, मान लो हमने ये बॉम्ब छोड़ा, ठीक है ना, मान लो इधर से मैंने इसको बॉम्ब को फायर किया, तो रास्ते में पता क्या होगा, ये बॉम्ब ऐसे खुल जाएगा, ठीक है। मैं समझाता हूँ इसको एक मिनट। ये जैसे ऐसे बॉम्ब गया, इसके अंदर छोटे छोटे इसके बॉम्ब इस तरह से जो ब्लू कलर के ये जो आपको दिख रहे हैं ना, इस तरह के छोटे छोटे बॉम्ब्स हैं। तो रास्ते में हवा में क्या होगा, ये बॉम्ब बड़ा वाला बॉम्ब ये खुल जाएगा, तो कोई छोटा बॉम्ब इधर गिरेगा, कोई इधर गिरेगा, कोई इधर गिरेगा, कोई इधर गिरेगा, कोई इधर गिरेगा। तो हो क्या रहा है, एक बॉम्ब के माध्यम से ना आपने उसके अंदर इतने सारे बॉम्ब डाल दिए कि जब वो हवा में खुला तो बहुत सारे बॉम्ब अलग अलग जगह पे गिरे। इसी को बोलते हैं क्लस्टर म्यूनिशन। सर ये तो बड़ा खतरनाक लग रहा है। हाँ जी बिल्कुल। देखो यहाँ पर ना अगर आपको कहीं ना कहीं मल्टीपल टारगेट्स हिट करने हो तो आप देख रहे हो छोटे छोटे बॉम्ब अलग अलग जगह पे जैसे जैसे गिरते रहेंगे अकॉर्डिंगली मल्टीपल टारगेट्स आपके हिट होते रहे हैं। इसी को बोलते हैं क्लस्टर म्यूनिशन। आई बात समझ में, मीनिंग समझ गए ना कैसे ये बॉम्ब हवा में जाके ऐसे खुल जाएगा और खुद जैसे ही खुलेगा तो अलग अलग बॉम्ब्स अलग अलग डायरेक्शन में जाके गिर जाएंगे। अभी क्या हुआ है ना, यूनाइटेड स्टेट्स ने बोला है कि हम यूक्रेन को मदद करेंगे और क्लस्टर म्यूनिशन उनको प्रोवाइड करेंगे ताकि जो रशियन फोर्सेज है उनको पीछे धकेला जा पाए। अच्छा सर ये तो काफ़ी मेजर कदम है, बिल्कुल सही बात है, पर देखो इन क्लस्टर म्यूनिशन का ना एक बहुत ही मेजर इशू है। सर वो क्या इशू है? देखो इशू ये है कि इनकी डेड रेट बहुत ज़्यादा है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर डेड रेट, डेड रेट का मतलब होता है फेलियर रेट। क्या मतलब? ये देखो, ये जैसे ये वाले सोचो, ये जो छोटे छोटे मैंने बॉम्ब्स की बात करी ना, ये हमने अलग अलग जगह पे गिरा तो दिए, अलग अलग जगह पे जब हवा में खुला बॉम्ब तो अलग अलग जगह पे गिरो तो सही, पर ऐसा भी देखा जाता है कि बहुत सारे ऐसे बॉम्ब होते हैं, छोटे बॉम्ब, वो फटते ही नहीं, ठीक है ना। आप लोग भी नोटिस करते होंगे ना कई बार आपने जैसे कुछ मान लो दिवाली के टाइम पे बॉम्ब जलाने की कोशिश करी, ठीक है ना, पर वो फटा ही नहीं, होता है ना ऐसा। तो कई बार इस बॉम्ब्स के तरह भी यही होता है। मान लो आपने ऐसे बॉम्ब गिरा तो दिए हवा में, जब वो बड़ा वाला बॉम्ब गया तो उसने छोटे छोटे बॉम्ब अलग अलग जगह पे गिरा तो दिए, पर वो फटा ही नहीं। तो फटता कब है सर? कई बार कई सालों के बाद फटता है, ठीक है ना। मान लो आपने इस बॉम्ब को कहीं यहाँ पे गिर गया, अब उस टाइम तो ये नहीं फटा, हो सकता है कई सालों बाद या कई दशकों बाद ये आके फट जाए। तो ये तो बड़ा खतरनाक चीज़ है, कल को पता नहीं दस साल बाद तो सिचुएशन कुछ और होगी, वहां पर हो सकता है कोई और लोग आके रहने लग जाए, ठीक है ना, उस पर्टिकुलर जगह के ऊपर, और अचानक से एक दिन बॉम्ब फट जाए। तो ये बड़ी खराब चीज़ है इस क्लस्टर म्यूनिशन की। तो ये एक मेजर इशू यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। कई बार देखो इशू पता क्या है, आप नोटिस करोगे ये बॉम्ब का ना कई बार जो टारगेट होता है वो टारगेट से थोड़ा आगे पीछे भी जा सकता है, तो कहीं ना कहीं वहाँ की जो सिविलियन लोग हैं उनको भी खतरा होता है। तो इस तरह के मेजर इश्यूज हमें यहाँ पे क्लस्टर म्यूनिशन के देखने को मिलते हैं।
थोड़ा मैं आपको इसकी हिस्ट्री बताता हूँ। 2003 में ना ईरान और यूएस का युद्ध हुआ था, उस टाइम काफ़ी इश्यूज देखने को मिले थे क्लस्टर म्यूनिशन के रिगार्डिंग। उसके बाद यूएस ने सोचा कि अब हम इसको नहीं यूज़ करेंगे आगे फ्यूचर के अंदर। तो सर अब कैसे यूज़ कर रहे हैं? देखो अब इन्होंने बोला है कहीं ना कहीं इसकी जो एफिशिएंसी है, जो यार अदर I should say accuracy है, वो इन्होंने इंप्रूव कर दिया कुछ पर्टिकुलर माध्यम के मदद से। तो कहीं ना कहीं अब एफिशिएंसी इंप्रूव है, तो ऐसे सिचुएशन अब नहीं देखने को मिलेगी, ऐसा यहाँ पे यूएसए का मामला है। अगर क्लस्टर मिशन की बात करूँ तो आप देख सकते हो लगभग 24 से 32 किलोमीटर अवे तक के टारगेट्स को स्ट्राइक कर सकता है, ठीक है ना। पर इश्यूज यही है कहीं ना कहीं एनवायरनमेंट के ऊपर इंपैक्ट आता है, ठीक है ना, वहाँ की लैंड को ये कंटामिनेट कर सकता है। प्लस साथ ही साथ क्योंकि प्रिसीजन टारगेटिंग उतनी है नहीं, तो कई बार सिविलियंस के ऊपर भी रिस्क आता है, और जब बहुत सालों बाद जब फटते हैं तो उसका भी अलग इशू आता है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि हमारे पास ना एक कन्वेंशन है। कन्वेंशन का नाम क्या है? कन्वेंशन ऑन क्लस्टर म्यूनिशन। इसको अडॉप्ट किया गया था 2008 के अंदर और इसको इन्फोर्स किया गया था 2010 के अंदर। यहाँ पर क्या होता है ना, क्लस्टर म्यूनिशन को आपका यूज़ करना, प्रोड्यूस करना, ट्रांसफर, स्टॉक पाइल करना, ये बिल्कुल मना है। अब आप लोग सोच रहे हो कि सर फिर यूएसए कैसे कर रहा है? देखो यूएसए इसलिए कर रहा है क्योंकि यूएसए ने इस कन्वेंशन को साइन ही नहीं कर रखा, ना यूएसए ने कर रखा है, ना ही यूक्रेन ने कर रखा है, ना ही आपके रशिया ने कर रखा है। जब इन्होंने करा ही नहीं है इस कन्वेंशन को साइन, तो उसको यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। ऊपर से आप बताओ, मैं थोड़ा सा और बताता हूँ, हमारा जो भारत है ना, उसने भी इसको साइन नहीं किया हुआ। इसके अलावा पाकिस्तान हो गया, उसने भी साइन नहीं किया, इसराइल ने भी साइन नहीं किया। तो ये कुछ कंट्रीज के बारे में आपको पता होना चाहिए जिन्होंने साइन नहीं किया, क्योंकि ऑप्शन एलिमिनेट करने में आपको हेल्प हो जाएगी। मान लो पूछ लेते हैं किस किस ने साइन किया, तो बस ये छह कंट्रीज का ध्यान रख लेना कि इन्होंने साइन नहीं किया, पक्का आपका आंसर निकल आएगा इनको एलिमिनेट करके, ठीक है ना। तो 120 से भी ज़्यादा कंट्री इनको साइन कर रखा है। एक चीज़ आपको और ध्यान रखनी है, ऐसे जो बॉम्ब होते हैं ना वो इंटरनेशनल लॉ के द्वारा जनरली प्रोहिबिट तब तक नहीं किए जाते अगर वो सिविलियन को टारगेट ना करें, ठीक है ना। तो इंटरनेशनल क्राइम कहीं ना कहीं तब माना जाएगा अगर मान लो ये जो बॉम्ब है किसी सिविलियन एरिया में जाके गिर जाता है, ठीक है ना। बाकी आप नोटिस कर सकते हो कन्वेंशन के बारे में तो हमने जान ही लिया है। सेक्रेटरी जनरल जो यूएन के होते हैं वो कहीं ना कहीं इस कन्वेंशन के डिपॉजिटरी होते हैं। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं, that is PGI 2.0। Sir PGI क्या है? परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स 2.0। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, देखो ये बच्चे पढ़ रहे हैं बिल्कुल, तो यही है हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन क्या करती है ना, हमारे अलग अलग स्टेट्स और अलग अलग यूटीज का कैसे परफॉर्मेंस है वहाँ के स्कूल एजुकेशन सिस्टम का, इसी को यहाँ पे असेस किया जाता है बाय our ministry of education. तो जो हमारा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर डिपार्टमेंट है, department of school education literacy, उसने इस पर्टिकुलर यहाँ पे परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स को यहाँ पे लेकर आया है। तो पहली बार इसको रिलीज किया गया था 2017-18 के अंदर। अब ये उसका 2.0 वर्जन है, ठीक है, पीजीआई 2.0। यहाँ पर नियरली 73 इंडिकेटर्स को यहाँ पे कवर किया गया है। आप जानते होंगे ना न्यू एजुकेशन जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई थी 2020 के अंदर, उसके अलग अलग टारगेट्स थे। तो कहीं ना कहीं उन सभी चीज़ों को यहाँ पे देखा गया है कि उन पर्टिकुलर चीज़ों के रिगार्डिंग हम कैसे वर्क कर रहे हैं, क्या प्रॉपर डिजिटल इनिशिएटिव्स चल रहे हैं, टीचर एजुकेशन हो रही है, मतलब वो कैसी चीज़ें हैं, साथ साथ क्वालिटेटिव असेसमेंट क्या है, ये सारी अलग अलग चीज़ें यहाँ पे देखी जाती हैं। और इस बेसिस के ऊपर उनको एक तरह से हम रैंकिंग देते हैं।
ठीक है, तो स्टेट्स एंड यूटीज कैसे आगे काम कर पाएँ और उनको कहीं ना कहीं वहाँ पे गैप्स क्या हैं उनको कैसे हम वर्क कर पाएँ। अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि इन्होंने स्टेट्स और यूटीज को अलग अलग टोटल टेन ग्रेड्स के अंदर डिवाइड किया है। होता क्या है, सबसे हाईएस्ट लेवल है दक्ष, ठीक है, बेसिकली ऐसा कह लो कि अलग अलग ब्रैकेट्स में डिवाइड है। जो टॉप मोस्ट ब्रैकेट है उसको बोलते हैं दक्ष, फिर उसके बाद आपका आ जाता है उत्कर्ष, फिर अति उत्तम, उत्तम, प्रचेष्टा वन, प्रचेष्टा टू, प्रचेष्टा थ्री, उसी तरह से आकांक्षी वन, आकांक्षी टू, आकांक्षी थ्री। तो होता क्या है, टॉप में आपका आ गया दक्ष आ गया और सबसे लास्ट में आ जाता है आपका आकांक्षी थ्री। अब ध्यान रखने वाली बात यह है ना कि जो टॉप के हमारे पांच ग्रेड्स हैं, यानी कि दक्ष हो गया आपका, उत्कर्ष हो गया, अति उत्तम, उत्तम और प्रचेष्टा वन, हमारी कोई भी स्टेट इसमें फॉल नहीं करती। यानी कि जो हमारे टारगेट्स हैं, जो हम चाहते हैं जिस लेवल को अचीव करना, उसके आसपास हमारी अभी कोई भी स्टेट यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करती। तो टॉप मोस्ट जो पोजीशन आती है ना, वो छठे वाले पायदान पे आती है, मतलब पांच टॉप में कोई है ही नहीं। छठे वाले पे प्रचेष्टा टू में दो स्टेट्स आती हैं या यूटीज आती हैं, हमारा जो पंजाब है और साथ में जो चंडीगढ़। तो ये टॉप किए हैं इस पर्टिकुलर कैटेगरी के अंदर, मतलब टॉप मोस्ट है। फिर उसके बाद छह स्टेट्स आपकी आती हैं प्रचेष्टा टू थ्री के अंदर, फिर तेरह स्टेट्स आकांक्षी वन के अंदर और आकांक्षी टू के अंदर बारह, और लास्ट में जो आकांक्षी थ्री है जो लोअर मोस्ट है वहाँ पर तीन स्टेट्स हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। फोकस कहीं ना कहीं उन्हीं सभी चीज़ों के ऊपर है कि बच्चों को आप पढ़ा तो रहे हो पर कहीं ना कहीं बच्चे सीख रहे हैं या नहीं सीख रहे। हमने ना कई बार प्रथम की एक रिपोर्ट आती है, एसर रिपोर्ट, हमने इसी Prelim बूस्टर में उसको भी एक बार डिस्कस किया था। वहाँ कैसे बताया गया था याद है ना कि पांचवी क्लास के बच्चे सेकंड क्लास के जो मैथमेटिकल चीज़ें चाहिए होती हैं या फिर जो चीज़ें पढ़नी चाहिए उनको, वो भी नहीं कर पा रहे। तो पांचवी क्लास वाला बच्चा सेकंड क्लास के काम भी नहीं कर पा रहा। तो इसी को बोलते हैं कि लर्निंग आउटकम्स अच्छे नहीं है। बाकी वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, एक्सेस कैसा है, प्रॉपर इक्विटी है या नहीं है, वुमेन को कैसे, जो छोटी बच्चियाँ होती हैं उनके लिए प्रॉपर सुविधाएं हैं या नहीं है, वहाँ पर अच्छे वॉशरूम्स हैं या नहीं है, टीचर्स एजुकेशन, टीचर्स की ट्रेनिंग हो रही है, गवर्नेंस प्रोसेस कैसा है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे P G I two point O के अंदर देखी जाती हैं। अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, that is N E S D A portal, यानी कि national e governance service delivery assessment portal. अब ध्यान रखने वाली बात क्या है, आप लोग जानते होंगे ई गवर्नेंस के बारे में। हमारे अलग अलग ई गवर्नेंस के इनिशिएटिव्स चलते हैं, आप सभी जानते हो, जैसे प्रगति हो गया, माई जी ओ वी हो गया। इनफैक्ट आप सभी let's say online passport apply करते हो, ये सारी चीज़ें क्या हैं, कहीं ना कहीं आपकी ई गवर्नेंस ही है। आप चाहे उसको गवर्नेंस टू बिजनेस देख लो, गवर्नेंस गवर्नमेंट टू कस्टमर देख लो, government to sorry government to citizen देख लो, ठीक है, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट देख लो, ठीक है, गवर्नमेंट टू एंटरप्राइज देख लो, ये अलग अलग तरह के माध्यम होते हैं ई गवर्नेंस के। अब हमारे जो ई गवर्नेंस की सर्विसेज हैं वो कैसा काम कर रही हैं सिटीजन के पर्सपेक्टिव से, ये भी तो जानना जरूरी है। The answer is yes. तो कहीं ना कहीं उसी को असेस किया जाता है। कैसे असेस किया जाता है, हमारे पास एक डिपार्टमेंट है डी ए आर पी जी, यानी कि department of administrative reforms and public grievances. दरअसल में है क्या ना, हमारी जो मिनिस्ट्री है, ministry of personnel public grievances and pensions, इस मिनिस्ट्री के अंतर्गत हमें ये डिपार्टमेंट देखने को मिला है, तो इसके द्वारा इस पर्टिकुलर पोर्टल को यहाँ पे रिलीज किया जाता है और इस तरह से ये फ्रेमवर्क बनाया गया है ताकि हमारी जो सर्विसेज हैं वो किस तरह से सिटीजन सेंट्रिक हो पाएँ। एंड साथ ही साथ मान लो किसी स्टेट के अंदर कुछ बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं तो वो भी अपनी बेस्ट प्रैक्टिसेस को किस तरह से बाकियों के साथ शेयर किया जा पाए, तो ये सारी चीज़ें इस फ्रेमवर्क और इस पोर्टल के माध्यम से हमारे यहाँ पे की जाती हैं। तो फोकस यही है कहीं ना कहीं अलग अलग हमारी स्टेट्स, यूटीज़ को कहीं ना कहीं और सेंट्रल मिनिस्ट्रीज को यहाँ पे देखना कैसा काम किया जा रहा है, राइट। ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये जो पर्टिकुलर हमारा जो फ्रेमवर्क है ना, ये बाई एनुअली होता है। ध्यान रखना, मैंने बाई एनुअली नहीं बोला, मैंने बोला बाइनली। ये जो बाई एनुअल होता है, मैं दोबारा बताता हूँ, बाई एनुअल होता है, इसका मतलब होता है एक साल में दो बार होना। वेरस बाइनली का मीनिंग क्या होता है, दो साल में एक बार। आई बात समझ में? तो दोनों में फर्क है। तो हुआ क्या था ना, पहले 2019 में इसकी स्टडी आई थी, फिर 2021 में आई, अब 2023 में आ रही है। तो दो दो साल बाद इसका यहाँ पे हमें ये स्टडी हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। I hope आप इसका मीनिंग भी अच्छे से समझ गए होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये कुछ टॉपिक्स है जो आज हमें डिस्कस करने थे। ठीक है, इसी के बेसिस के ऊपर मैं आपको ये तीन क्वेश्चन दे रहा हूँ, कोशिश कीजिए इनको, इनको मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताने की। लास्ट सैटरडे मैंने जो आपको क्वेश्चन दिए थे उनको आपको मैं क्विकली एक बार आंसर बता देता हूँ। यहाँ पर बात कर रहे हैं जो नई ऐप है थ्रेड्स, क्या वो गूगल की तरह डेवलप करी गई है? द आंसर इज बिल्कुल इनकरेक्ट है। बताओ कौन सी है? द आंसर इज मेटा. ठीक है ना, हमने देखा मेटा और ट्विटर कैसे कैसे आपस में कम्पीट कर रहे हैं इस पर्टिकुलर चीज़ के अंदर। इंडस वाटर ट्रीटी हमने जानी थी उस दिन, तो यहाँ पर बात कर रहा है कि जो वेस्टर्न रिवर्स है इंडस, झेलम और चिनाब, वो इंडिया को पोर्शन किए गए थे। The answer is completely wrong. ठीक है ना, हमने वेस्टर्न और ईस्टर्न रिवर के बारे में जाना था, तो ईस्टर्न रिवर्स जो थे, जो उसमें कौन आता था आपका रावी, व्यास और सतलुज, वो कहीं ना कहीं इंडिया के साथ है, बाकी जो है वो हमें पाकिस्तान के साथ देखने को मिलते हैं। सेलवेक्स की बात करें तो क्या एक नेवी एक्सरसाइज है between India and Japan? The answer is again false. हमने सेल्वेज वगैरह की टर्म्स भी यहाँ पे सीखी थी, तो इंडिया और यूएस से हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो ये कुछ टॉपिक्स थे जो आज हमें डिस्कस करने थे। अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel P W only S official पर जाके इस लेक्चर की पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। तो ठीक है फ्रेंड्स, आई होप आज का सेशन आप सभी को अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.